आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello guys, हम इस क्वेश्चन में बोल रखा है कि डोमेन बताओ f(x का, जबकि f(x हमारा डिफाइन कैसे हो रहा है, under root four x minus x square से, ये हमारा f(x है, ठीक है। तो हमें डोमेन बताना है। तो डोमेन का मतलब क्या हुआ कि x के किस वैल्यू के लिए हमारा f(x डिफाइन होगा, तो वही हमारा डोमेन हो जाता है, यानी कि x की वैल्यू जिसके लिए f(x हमारा डिफाइन हो। सबसे पहले अपन जानते हैं कि अंडर रूट के अंदर जो क्वांटिटी होती है वो हमेशा क्या होनी चाहिए, greater than equal to zero. तो ये कंडीशन यहाँ पे अप्लाई कर दो, हमारा डोमेन निकल जाएगा। तो यहाँ पे अगर मैं x कॉमन ले लूँ तो यह जाएगा फोर माइनस एक्स अंदर में ये value greater than equal to zero, यानी कि ये हमारा दो, दो यहाँ पे फंक्शन है, उसको मल्टीप्लाई करने के बाद greater than equal to zero आना चाहिए। तो बेसिकली ये हमारी एक इनइक्वालिटी बन गई। अगर मैं इसको नंबर लाइन से दिखाऊं तो नंबर लाइन मेरा कुछ इस टाइप में है और x की वैल्यू यहाँ पे क्या क्या है, फोर और जीरो, तो जीरो और फोर। अगर मैं फोर से राइट हैंड साइड चलूँ, एक वैल्यू अपन फाइव पुट कर लेते हैं, तो अगर मैं यहाँ पे फाइव पुट करूँ तो फाइव इंटू माइनस वन है ये लिखा हुआ है, क्योंकि फोर माइनस फाइव क्या हो जाएगा, माइनस वन। तो ये टोटल क्वांटिटी मल्टीप्लाई के बाद क्या दे देगी, नेगेटिव। फिर अल्टरनेट चलेगा और यहाँ पे पॉजिटिव आ जाएगा और यहाँ पे नेगेटिव। नंबर लाइन पे अल्टरनेट चलता है, या तो अपन एक वैल्यू पुट भी कर सकते हैं इनके बीच, तो जीरो और फोर के बीच मान लो वन पुट कर दो, तो भी ये हमारा वैल्यू क्या आने वाला है, पॉजिटिव मल्टीप्लाई होने के बाद। हमें चाहिए क्या था, पॉजिटिव वैल्यू, तो हमारा जो फेवरेबल रीजन हो जाएगा वो पॉजिटिव वाला ये हो जाएगा। तो जीरो को इंक्लूड करूंगा क्योंकि जीरो पे ये वैल्यू हमारी इक्वल टू जीरो हो जाएगी, उस समय हमारा फंक्शन डिफाइन है, तो जीरो भी इंक्लूड है। और कहाँ तक जाना है हमें, फोर तक, तो जीरो से फोर, फोर को भी इंक्लूड किया हमने, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। डोमेन हमसे पूछा गया था तो वो जीरो से फोर, यही इंटरवल हमारा आंसर है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।